सोनी ने हमसे पूछा कि हमें कैसा कैमरा चाहिए, तो हमने कहा एक ऐसा कैमरा जो Sony A7S III और FX3 की तरह four K one twenty F shoot कर पाए। सोनी ने कहा हो जाएगा। फिर हमने कहा एक ऐसा कैमरा कि जो सोनी के ए सिक्सटी सेवन हंड्रेड और Sony A seven R five की तरह ए आई ऑटो फोकस टेक्नोलॉजी के साथ हो। सोनी ने कहा हो जाएगा। हमने ये भी कहा कि हमें FX30 की तरह क्रॉप सेंसर नहीं, एक ऐसा सेंसर चाहिए जो F X three, Sony A seven S three या बाकी फुल फ्रेम कैमरे की तरह एक प्रॉपर फुल फ्रेम सेंसर हो। सोनी ने कहा हो जाएगा। फिर अब सोनी ने कहा अब इतने फीचर्स तुम मांग रहे हो, सारे कैमरा को मिला के एक साथ मांग रहे हो, तो प्राइस क्या रखनी चाहिए? तो हमने कहा ये सारे फीचर्स देने के बाद भी, फुल फ्रेम होने के बाद में भी, ए सेवन आर फाइव की तरह ए आई ऑटो फोकस टेक्नोलॉजी होने के बाद में भी और हजारों और भी बेहतरीन फीचर्स होने के बाद भी जो प्राइस है वो एक crop sensor camera FX30 से भी कम होनी चाहिए। सोनी ने कहा पर चलो ठीक है, हो जाएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Ajay k Meena, मैं एक डायरेक्टर, एडिटर एंड सिनेमेटोग्राफर हूँ। सोनी ने अभी एक नया कैमरा लॉन्च किया है जो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप एक बजट सेगमेंट में professional camera with full frame four K one twenty F S ten bit S log सारे फीचर्स चाहिए, even Sony A seven S three से भी बेहतर फीचर्स चाहिए काफी कम प्राइस में, तो ये कैमरा आपके लिए होने वाला है। मैं बात कर रहा हूँ Sony ZV-E1 कैमरे के बारे में। बट इस वीडियो में हम बाकी वीडियोस की तरह सिर्फ उस स्पेसिफिकेशन पे बात नहीं करेंगे, सिर्फ उसी कैमरे की बात नहीं करेंगे। मैं उस कैमरे के साथ साथ उस कैमरे के अंदर जो फीचर्स हैं उन फीचर्स को बाकी कैमरा जो FX30 हो गया, एफ एक्स थ्री हो गया, Sony A seven S three हो गया, फिर ए सिक्सटी सेवन हंड्रेड जैसे जो कैमरा है उनके बारे में भी साथ में बात करेंगे, तो आपको एक प्रॉपर पर्सपेक्टिव मिल पाएगा कि आपको ये कैमरा लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि किन के लिए कैमरा स्पेसिफिकली है, इसके प्रोज क्या है, इसके कॉन्स क्या है, Sony A seven S three से या फिर एफ एक्स थ्री से किस तरीके से बेहतर है और किस तरीके से उन कैमरों से पीछे आ जाता है। तो वीडियो को एंड तक देखिए। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट अगर आपने सीरियसली इस कैमरे को बाय करने के बारे में सोचा है तो I think ये वीडियो आपको एंड तक देखना चाहिए, आपके सारे सवालों का जवाब इसमें मिलने वाला है। तो अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो इसकी प्राइस लगभग दो लाख पंद्रह हजार रुपए के आसपास वेबसाइट पर दिखा रही है, बट आपको पता है जब आप ऑफलाइन लेना चाहते हो तो काफी अच्छा इसमें Discount मिल जाता है। और कई वेबसाइट्स होती है, जैसे मेरा Sony A seven S three जब मैंने लिया था तीन लाख चौंतीस हजार रुपए का दिखा रहा था ऑफिशियल वेबसाइट पर, बट अगर आप मार्केट में जाकर लेते हो तीन लाख से नीचे भी मिल जाता है आपको। मैं मानता हूँ कि इसकी प्राइस भी लगभग दो लाख रुपए होने वाली है, जो कि बहुत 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 अच्छी है, क्योंकि FX30 जो कि क्रॉप सेंसर कैमरा है ये उससे भी सस्ता है थोड़ा बहुत, कई मायनों प्राइस बहुत ज्यादा एग्रेसिव है। एस थ्री से भी ज्यादा फीचर्स देखिए इन्होंने प्राइस इतनी एग्रेसिव रखी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रोज की बात करेंगे, उसके बाद में कॉन्स की बात करेंगे। तो सबसे पहला प्रो है twelve point one megapixel C M O sensor with four K sixty F P S until now, with एक update four K one twenty F P S भी होने वाला है। ये जो स्पेसिफिकेशन है ये सेम जो सबसे पहले जो लॉन्च हुआ था Sony A seven S three उसकी है। ये four K one twenty F P S full frame sensor और ten bit colour depth, S log three S log two का ऑप्शन भी आपको मिलने वाला है। तो अगर आपको एकदम फ्लैट प्रोफाइल पे शूट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। सेकंड जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज है जो Sony A seven S three में भी नहीं है वो है A I auto focus technology. Basically A I auto focus technology करती क्या है, ये जैसे मैं एक ह्यूमन हूँ तो मुझे डिटेक्ट कर लेगी, मेरे पूरे बॉडी पार्ट को डिटेक्ट कर लेगी। अगर मैं घूमूंगा तो घूमने के बाद बैक से डिटेक्ट कर लेगी और मुझे प्रॉपर तरीके से फोकस रख पाएगी। पहले एस थ्री के अंदर आई ऑटो फोकस है तो आपकी आई काम कर रही है, बट अगर मैं फेस घुमा लेता हूँ तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि मैं अपना फोकस लूज कर दूं। But with this new technology ये चीज़ें थोड़ी और आसान होने वाली है। इसके अंदर इवन इंसान के लिए नहीं, जानवरों के लिए, या फिर कार हो गई, प्लेन हो गई, जो मक्खियाँ होती है, जो मच्छर, जो इंसेक्ट्स होते हैं उनके लिए भी ये प्रॉपर आपके सब्जेक्ट को डिटेक्ट करेगा। आप इसको बताओगे कि मैं बिल्ली का शूट करने वाला हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ अपने सेंसर में कैट ढूंढने वाला और उसको फोकस करने वाला। तो ये बहुत हेल्पफुल फीचर है। बहुत जगह पे अगर आप रन एंड गन शूट करते हो, फास्ट शूट करते हो, तो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। थर्ड अगर इंटरेस्टिंग फीचर्स की बात करूँ जो भी Sony A7S III में नहीं है, वो है ऑटो फ्रेमिंग। बेसिकली अगर आप एक व्लॉगर हो या फिर खुद का खुद शूट करते हो, तो जैसे मान लो आपने वाइड शूट कर दिया, तो ये आपकी ऑटो फ्रेमिंग के थ्रू आपको ट्रैक करेगा कि आप कहाँ पे घूम रहे हो। इवन आपको अगर जूम इन जूम आउट वाला इफेक्ट चाहिए जो आपको इन कैमरा ही हो जाए, वैसा भी आप कुछ कर सकते हो। इसके बाद मैं बात करूँ सबसे इंटरेस्टिंग बात की, क्योंकि ये vlogging कैमरा है, मतलब इसको सोनी बोल रहा है vlogging कैमरा, पर four K one twenty F P S ten bit किसको व्लॉग में चाहिए। तो अगर इसको vlogging कैमरा बोल रहा है तो सोनी ने इसके अंदर थ्री कैप्सूल माइक दिए, जो भी बाकी कैमरा जो FX3 है, Sony A7S III है, इन सब में भी वो नहीं है क्योंकि वो vlogging कैमरा नहीं है। तो वो थ्री कैप्सूल माइक बेसिकली क्या करते हैं, तीन डायरेक्शनल माइक होंगे, तो आप जिस तरफ हो उस तरफ से ऑडियो कैच करेगा। अगर मैं साइड में जाके बोलूंगा तो साइड वाला कैप्सूल एक्टिव हो जाएगा और वो आपकी आवाज रिकॉर्ड करेगा। तो इससे होगा क्या कि आपकी आवाज ज्यादा कैच होगी बजाय बैकग्राउंड नॉइस के। तो ये काफी हेल्पफुल है। इसके साथ एक पफ भी आता है माइक के लिए, तो आप अगर डायरेक्ट कैमरा निकाल के सीधा vlogging करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और इसकी mic quality मैंने सुनी है काफी अच्छी लग रही थी मुझे। एक सबसे इंटरेस्टिंग चीज है जो सबके लिए हेल्पफुल है, not even bloggers, जितने भी प्रोफेशनल लोग हैं उनके लिए भी है हेल्पफुल, वो है डायनेमिक एक्टिव स्टेबलाइजेशन मोड। देखो active stabilization mode Sony A7S III में भी है, FX3 में भी है, FX30 में भी, सब में है, पर डायनेमिक एक्टिव स्टेबलाइजेशन इससे भी थोड़ा सा फर्दर इन्हांस करता है चीजों को, थोड़ा सा क्रॉप करता है, बट ये ज्यादा बेहतर तरीके से आपके फुटेज को स्टेबलाइज कर देता है। तो वो भी काफी हेल्पफुल चीजें होने वाली है। नेक्स्ट चीज है वो है फोकस ब्रीदिंग। बेसिकली हम Sony A7S III में बहुत बार फील करता हूँ जब हम जूम लेंस काम में लेते हैं या फिर कहीं पे थोड़ा सा लो क्वालिटी का लेंस काम में लेते हैं तो फोकस ब्रीदिंग बहुत ज्यादा होती है। आपका फोकस जब आउट ऑफ फोकस होता है, इन फोकस होता है, थोड़ा सा ब्रीदिंग आती है, थोड़ा सा दिक्कत होती है। बट इसके अंदर फोकस ब्रीदिंग कंपनसेशन है जो काफी बेहतर तरीके से काम करता है। तो अगर आप फोकस शिफ्ट कर रहे हो या फिर आप डी फोकस से फोकस ले जा रहे हो या फोकस से डी फोकस कर रहे हो, तो जो ब्रीदिंग है, जो बीच में जो कैमरा अटकता है कहीं पे भी, कहीं पे भी जूम आउट जूम इन हो जाता है, वो इसके अंदर नहीं होगा। तो ये भी काफी अच्छी चीज है सबके लिए। अगला इसका एक प्लस पॉइंट है वो है इसकी बॉडी। बेसिकली इन्होंने इतनी कॉम्पैक्ट बॉडी में Sony ZV-E10 की बॉडी के अंदर फुल फ्रेम सेंसर डाल दिया। इससे बेनिफिट क्या होगा कि अगर आपने छोटी गिम्बल है, रोनिन एम जैसी है, या फिर कोई मोबाइल गिम्बल है, तो शायद आप उस पर भी लगा के, मोबाइल गिम्बल पे तो नहीं, बट एकदम जो चीप क्वालिटी गिम्बल आती है बीस पच्चीस हजार रुपए में, उस गिम्बल पे भी लगा के आप शूट करोगे तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली। काफी कॉम्पैक्ट होने वाला। अगर आपने लिया आपके बैग में इतनी सी जगह लेगा, आप चाहो तो पॉकेट में डाल के घूम सकते हो विदाउट लेंस, विद लेंस तो पॉकेट में नहीं आएगा, सारी चीजें हो जाएंगी। इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें वही बैटरी डल रही है जो Sony FX3 में, Sony A7S III में, या फिर बाकी जो कैमरा जिनमें जी बैटरी जो होती है हमारी, वो सबसे अच्छी बैटरी होती है सोनी की, तो वही बैटरी इसके अंदर डलने वाली है। उन्होंने बैटरी के अंदर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। अगर स्टेबलाइजेशन की बात करूं तो फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन है। डायनेमिक रेंज की बात करूं तो फिफ्टीन स्टॉप्स डायनेमिक रेंज है, S log three, S log two है, टेन बिट कलर डेप्थ देता है। तो वो सारे फीचर्स हैं जो आपको एक प्रोफेशनल कैमरा में चाहिए, बट इनको सोनी बोल रहा है कि ये एक vlogging कैमरा है। सीरियसली vlogging के लिए four K one twenty F P S इतना सब मिलता है, तो ये कोई व्लॉग करने के लिए कैमरा नहीं है। हाँ, अगर आप टेक्निकल गुरुजी की तरह हो जिसके पास सब कुछ सोने का ही है तो आप इससे व्लॉग कर सकते हो। तो हमने प्रोज की बात बहुत सारी कर ली, बहुत सारे बेनिफिट है, कई के मायनों में बाकी कैमरा से बेहतर है। तो जो नेगेटिव्स है वो कहाँ है, कहाँ ये बाकी कैमरा से जो प्रोफेशनल कैमरा है उनसे पीछे जाता है, तो वो बात करते हैं कॉन्स के अंदर।
तो सबसे पहला कौन इसका जो प्लस पॉइंट था वही है इसकी बॉडी। बेसिकली इसकी इतनी छोटी बॉडी, इतनी स्मॉल बॉडी है तो उसके दो नुकसान होंगे। पहला नुकसान तो ये होगा कि ये लुक प्रोफेशनल नहीं देगा। अगर आप इस कैमरे को निकाल के क्लाइंट के सामने जाओगे तो क्लाइंट बोलेगा कि यार ये कैमरा कौन सा पचास साठ हज़ार रुपये का है, ऐसा फील आ जाएगा, क्योंकि जी वी ई टेन इतने ही पैसों का है, इवन एफ है तो पचास साठ हज़ार रुपये लाख रुपए से नीचे कैमरा लगने वाला है, किसी को नहीं लगेगा, professional camera. Second negative point, इतना लाइट वेट कैमरा है कि अगर इस पर लेंस आप यूज करोगे भारी तो आपको खुद को डर लगेगा, गिम्बल पे स्टेबलाइज करने में जोर आएगा, क्योंकि कैमरे की बॉडी इतनी सी है और उसका लेंस अगर आपने इतना बड़ा लगा दिया, अगर आप कैमरे को पकड़ के शूट करते हो तो आपको दिक्कत भी हो सकती है। फिर आपको आपके जो लेंस है उसके ऊपर आपको थोड़ा सा सपोर्ट रखना पड़ेगा ताकि आप उसको काम में ले पाओ। ग्रिप थोड़ी सी छोटी है तो इस वजह से फोटोग्राफर्स के लिए थोड़ी सी दिक्कत आएगी। तो ये है बॉडी के रिगार्डिंग कुछ negative points. Second negative point की बात करें तो वो है हीटिंग इशू। देखो एस थ्री है उसके अंदर कूलिंग सिस्टम है, but F X three F X thirty के अंदर इन्होंने फैन दे के और भी ज्यादा कूलिंग सिस्टम कर दी। इवन मेरा एस थ्री है अभी तक दो साल के अंदर से दो या तीन बार हीट हुआ होगा। इसके अंदर कूलिंग सिस्टम है, इसके अंदर फैंस वगैरह है ठंडा करने के लिए। अगर बात करूं मैं इस कैमरे की तो पहले तो इसकी बॉडी इतनी कॉम्पैक्ट है कि इसमें स्पेस है नहीं एयर जाने के लिए। अगर हीट हो गई तो वो सारे जितने भी इक्विपमेंट्स है हमारे अंदर, जितने भी कंपोनेंट्स है उन सबको हीट प्रोवाइड करवा देगा। सेकंड थिंग, इसके अंदर फैन वगैरह नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो जब भी आप फोर के वन ट्वेंटी एफ पी एस पे या इवन सिक्सटी एफ पी एस पे भी जाने वाले हो तो आपको इश्यू हो सकता है अगर आप हीटिंग वाले एनवायरनमेंट में काम कर रहे हो, जो कि बहुत बार हमें करना पड़ता है। अगर आप प्रोफेशनली मेरी तरह म्यूजिक वीडियो शूट करते हो, शॉर्ट फिल्म्स करते हो, वेब सीरीज करते हो, मूवीज करते हो, तो आपको हो सकता है आग के पास का सीन हो, हो सकता है बहुत ज्यादा हार्श धूप के अंदर आप शूट कर रहे हो, हो सकता है बहुत ज्यादा लाइटिंग हो उसके पास आप शूट कर रहे हो, तो इतनी अगर हीट होती है तो हीट में ये कैमरा आपको दिक्कत कर सकता है और वहां पे ये शट डाउन वगैरह भी हो सकता है। थर्ड नेगेटिव पॉइंट की बात करूं तो वो है कार्ड स्लॉट। ये इतना बड़ा नेगेटिव पॉइंट नहीं है, बट कुछ लोगों के लिए जैसे बैकअप प्लान अगर रखना चाहते हैं दो कार्ड यूज में लेके, तो उन लोगों के लिए भी ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। फिफ्थ नेगेटिव पॉइंट की बात करूं तो वो है माइक्रो एचडीएमआई। देखो माइक्रो एचडीएमआई अगर कल को आप मॉनिटर वगैरह लगाते हो, कुछ भी लगाते हो, तो माइक्रो एचडीएमआई प्रॉपर नहीं एक चीज है, मतलब अगर कल को आपने ज्यादा यूज लिया तो वो टूट भी सकती है। तो ये व्लॉगर्स के हिसाब से इन्होंने बनाया, इसलिए माइक्रो एचडीएमआई छोटी दी है, बट अगर फुल एचडीएमआई पोर्ट होता तो ज्यादा बेहतर होता। सिक्स्थ नेगेटिव पॉइंट की बात करूं तो वो ये है कि जब आप एस थ्री जैसा, एफ एक्स थ्री जैसा या फिर कोई भी प्रोफेशनल कैमरा लेते हैं तो आप उसको निंजा वी के साथ कनेक्ट करके फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक रो में आउटपुट ले सकते हैं ट्वेल्व बिट के अंदर। ये बहुत बड़ा एज हो जाता है प्रोरेज रो का। जो लोग प्रोफेशनली काम करते हैं, मैं भी बहुत बार प्रोरेज रो काम में लेता हूँ, हर बार नहीं, बट ट्वेंटी फाइव परसेंट शूट्स में जरूरत पड़ जाती है रो की। तो अगर आप रो में शूट करना चाहते हो प्रोफेशनली तो आप इस कैमरे में थ्रू निंजा we नहीं कर पाओगे, क्योंकि इसके अंदर वो कैपेबिलिटी नहीं है। अगर बाकी छोटे छोटे नेगेटिव पॉइंट्स की बात करूँ तो जैसे डिस्प्ले थोड़ी सी लो क्वालिटी है, ई वी एफ नहीं है, या फिर कुछ छोटी मोटी चीजें हैं, बट वो इतनी ज्यादा मैटर नहीं करती। ये हमने कुछ प्रोज भी बात कर ली, कुछ कॉन्स भी बात कर ली, तो अब हम बात करते हैं कि बेसिकली ओवरऑल कैमरा कैसा है और आपको ये लेना चाहिए या फिर आपको कोई दूसरा कैमरा लेना चाहिए। देखो क्लियर करता हूँ किसके लिए कैमरा है। व्लॉगर्स, हैवी व्लॉगर्स तो आप ले लो, कहीं पे कोई इशू नहीं आएगा आपको, ज्यादा हीटिंग इशू नहीं आएगा। आपको क्यों फोर के रो में शूट करना है, आपको क्यों एच डी एम आई फुल वाली चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, आपको जैसा कैमरा चाहिए वैसा आपको मिल रहा है। अगर आप एक प्रोफेशनल वेडिंग वीडियोग्राफर वगैरह भी हो बट प्रोफेशनल उतने लेवल का नहीं है, अगर मिड रेंज में हो, आप स्टार्ट कर रहे हो सिनेमेटिक वगैरह, तो भी आप एक कैमरा ले सकते हो। क्योंकि अगर आप स्टार्ट किया है और आप अगर सिनेमेटिक करना चाहते हो अच्छे लेवल का लॉग में 4K में 120 एफपीएस तक, तो आपके पास पूरी चीजें हैं। बट आपको price Sony A7S III से लाख डेढ़ लाख रुपए कम और FX3 से लगभग डेढ़ दो लाख रुपए कम, ऑलमोस्ट हाफ प्राइस में आपको सारे फीचर मिलने वाले हैं। अगर आप एक यूट्यूबर हो मेरी तरह, तो जैसे मैंने मान लो मैं S3 से शूट कर रहा हूँ, अगर मैं उस कैमरे शूट करूंगा तो कुछ खास डिफरेंस नहीं आएगा। अच्छे लेवल के यूट्यूबर्स के लिए रिकमेंडेड है, नॉर्मल यूट्यूबर्स लाख रुपए कैमरे से भी काम कर सकते हैं। अगर आप कुछ भी अपनी डॉक्यूमेंट्री शूट करते हैं, छोटे छोटे प्रोजेक्ट करते हैं, मान लो छोटे भी नहीं होते बट वो बहुत मोटे भी नहीं होते, बीच के से प्रोजेक्ट है एकदम नॉर्मल से, जिनमें आपको ज़्यादा पाँच दस हज़ार रुपये का पेमेंट मिलता है, ऐसा भी कुछ काम करते हैं तो भी आप ये कैमरा रिकमेंड कर सकते हैं। अब ये कैमरा किन लोगों के लिए नहीं है? मेरी तरह अगर आप काम कर रहे हो जो कि क्लाइंट प्रोजेक्ट ज़्यादा करते हो, मतलब आपका main income source client project है और वो भी अच्छे क्लाइंट प्रोजेक्ट जो आपको पचास हज़ार रुपये भी शूट के दे सकते हैं, तो आपके लिए कैमरा नहीं है। क्योंकि राइट नाउ अगर मेरे पास S3 है, अगर राइट नाउ मैं कैमरा बाय करता तो मैं FX3 बाय करता, इवन अगर मेरे पास ZV-E1 खरीदने का ऑप्शन होता तो भी। पहला रीजन उसका लुक्स है, क्योंकि क्लाइंट को दिखता है कि ये एक्चुअल में कैमरा अच्छा है, वो सिनेमा कैमरा आप उसको बोल सकते हो, बहुत सारे बटन हैं, आपको यूज लेने में बहुत ही आसानी होती है, थोड़ा सा प्रॉपर तरीके से उन्होंने कूलिंग सिस्टम वगैरह दिया है। तो अगर आप एक प्रोफेशनल हो तो ये कैमरा आपके लिए नहीं है। अगर आप एक ऐसी काम कर रहे हो जो आपको महीने के पचास हजार से लाख रुपए दे रहा है एवरेज, तो आप इस कैमरे को अवॉइड करके आप प्रोफेशनल कैमरा FX3 की तरह जा सकते हो या फिर उससे भी आगे जा सकते हो। अगर आप बिगिनर लेवल पे हो या इंटरमीडिएट लेवल पे हो तो आप इस कैमरे को रिकमेंड कर सकते हो। क्वालिटी में कहीं कोई इशू नहीं आने वाला, थोड़ा सा कुछ फीचर्स में या फिर ये मान सकते हो कि आप प्रोफेशनलिज्म में थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं लैक कर रहा है, बाकी क्वालिटी सेम देने वाला है, ऑलमोस्ट सेम सेंसर है, तो सारी चीजें सेम होने वाली है। तो ये था कंक्लूजन हमारे ZV-E1 का। बहुत अच्छा कैमरा है, आपको अगर बाय करने की सोच रहे हो तो आपको क्यों बाय करने का मन कर रहा है या फिर आप क्यों नहीं बाय करना चाह रहे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, ऐसे रिव्यूज वाले वीडियो के लिए, या फिर हम चाहते हो कैमरा बाय करके रिव्यू करें, प्लीज कमेंट कीजिए, हमें सपोर्ट मिलेगा तो हम आपके लिए और भी ऐसे रिव्यूज लेके आएंगे। बाकी हमने एक डिकोडिंग डाविंची रिजोल्व नाम करके कोर्स बनाया जो आपको वीडियो एडिटिंग सिखाने में मदद करेगा फ्रॉम जीरो टू हीरो, मतलब बिगिनर लेवल से लेके आप प्रो लेवल तक, एडवांस लेवल तक जा सकते हो। अगर इस कोर्स में इंटरेस्टेड है आप नीचे व्हाट्सएप की लिंक है उस पर जाके मैसेज कर सकते हो या फिर आप सीधा डायरेक्ट वेबसाइट से जाके बाय कर सकते हो। थैंक यू सो मच दोस्तों, हैव अ नाइस डे।